दिस न्यूज इस ब्राट्टिवाई बर्मा ज्वेलर सोलन दे बिगेस्ट ज्वेलरी शोरूम ओफ हिमाचल प्रदेश जिसके लंबाई 1.8 किलोमेटर है उन्होंने कहा कि किरतपुर से मनाली परियोजना प्रदानमंत्री नरेंद्र मोधी द्वारा राज्य को दी गई एक बड़ी सौगात है मैं समस्ताओं कि जितना मैंने देखा है तो मैं ये देख रहा हूं कि भारत सरकार ने हिमाचल के सरकार को बहुत बड़ी उपलब दी ये टेनल वन फस्ट मैं 1800 मीटर की जो टेनल है इतनी बड़ी टेनल और इतनी खूबसूरती के साथ इन लोगों ने बनाया है रेलवे और हाईवे ये दोनों मिल करके जो काम कर रहे हैं और सबसे बड़ी बात है कि पहाड़ों के बीच से काट करकरके और हिमाचल को एक अच्छे उपलब दी देने का जो काम हो रहा है अभी ये कर रहा है जिससे लागत तो बढ़नी चाहिए वह बढ़ना ही पाएगी बल्कि उसी में होगी हाँ मैं यह मानता जरूर हो कि समय के अनुसार जैस जिस प्रकार से हुआ लागत तोड़क बढ़ेगी भी फिर भी इसकी चिंता बार सरकार को करता ही नहीं है क्योंकि कि इससे हीमाचल की उपलब्दी होगी तूरिजम बढ़ेगा यहां डी सी से मैंने बात किया उन्होंने कहा कि इसके आज पास की स्थिति में एक अध्योगिक शेत्र डबलब करेंगे उस अध्योगिक शेत्र डबलब करने के नाते मैं यह मान करके चलता हुआ कि अस्थानी आने वाले समय में जल्दी माननी प्रदान मंतरी जी आकर के इसके को इनाग्रेट भी करेंगे इस तद्य मैं भी आया हूँ मैं इसके लिए दिवे हिमाचल टीवी के रे बिलासपर से अभीशेक सोनी के रिपोर्ट कहते हैं हिमाचल की वादियों में काफी राज छुपे हैं ये हिमाले परवत हमें हजारों साल से विश्वास देते रहे हैं सुरक्षा का वैसे ही आपके अपने परमाजुलस पचास सालों से भी ज्यादा वर्शों से आपके विश्वास पात्र रहे हैं और लाते रहे हैं फरोसे की मुस्कराहट पाँच लाग से भी ज्यादा हे माचली चेहरों पे उनके बनाए आभुशनों की शुद्धता के लिए सही कीमत के लिए सोने के आभुशनों की वापसी पर कोई भी कटोती ना करने के लिए हीरो के जवारातों पर 5 प्रतिशक अधिक दिनागी की गैरंटी के लिए और तो और 5 सेंट तक के हीरे अगर गिर भी जाएं तो उन्हें बिल्कुल मुफ्ट पदलने के लिए और जीवन भर मुफ्ट मरंबत की गैरंटी के लिए सारे हिमाचल में और कहीं इतनी सुविधाएं एक छट के नीचे कहा मिली इनका 5,000 स्क्वेर फुट से भी बड़ा शानदार शोरू स्वयम ही आपको आवंत्रत करता है एक लंबे रिष्टे की शुरुआत करने और उस रिष्टे को जीवन भर कायम रखने के लिए हमारे हिमाचल की सुन्दरता जो देश के लाखों लोगों को खीच लाती है अपनी ओर फिर आप कहीं और क्यों जाए जब आपके पास है आपके अपने परमाचुदस